अरे बोर्ड ला के रखी दो यार, मंगवाना नहीं पड़े। मैं एक बार फिर से आप लोगों का और जो वेबकास्टिंग पे लाइव देख रहे हैं सबका स्वागत करता हूं और आगे की यात्रा शुरू करते हैं। अब मैं एक सिंपल सवाल पूछता हूं, सबने इतना जिया है, जीवन का नियम क्या है? आप लोग जी रहे हैं भीतर बाहर, तो नियम क्या है? किस एक नियम के आधार पर आपका जीवन चल रहा है जो आपको 24 घंटे करना पड़ रहा है? हम जो जीवन बनाना चाह रहे हैं, जो काम करते हैं, जो कुछ भी करते हैं, उसका एक फिक्स नियम है और शायद किसी ने आज तक उस पर ध्यान नहीं दिया है। देखो मैं बताता हूं, सिंपल। जीवन का नियम है, संसार का नियम है लेन देन, बरोबर है? कुछ भी फ्री में नहीं मिल रहा है, ये बात पक्की है। अब आज के बाद 24 घंटे देख लेना, कोई भी काम, कोई भी बात, कोई भी व्यवहार आप करके दिखा दो जिसमें आपको कुछ भी मुफ्त में मिल रहा हो, कीमत चुकानी पड़ रही है। समझ में आ रही है बात? अच्छा, कोई समझाओ कैसे समझ में आई बात? उदाहरणों से समझाओ ना। बोल बोल।
इसका मतलब ये भी हुआ कि आप कुछ करोगे तो उसका कुछ आना है ही है।
वो तो है ही है, लेकिन कुछ जाना भी है ही है।
हाँ, कुछ जाना भी है ही है, मतलब कुछ भी।
हाँ, जाना भी है ही है। बोलो,
अ, सर लेन देन मतलब जीवन का नियम है कि कुछ पाना है तो कुछ खोना पड़ेगा।
खोना पड़ेगा।
तो जैसे कि अभी घर से बाहर निकलकर बाहर पढ़ाई करने के लिए जा रहा है तो बहुत कुछ खोना पड़ता है। घर पे क्या होता है, सब कुछ बना बनाया मिलता है, माता पता रहता है कि वहाँ पे जाते हैं तो वो बहुत कुछ, और टाइम भी लगता है। और छोटा सा अगर आपको कुछ भी करना है,
अरे छोटी सी एक डिग्री जिसको ग्रेजुएट कहते हैं, उसकी कीमत क्या है?
तीन साल,
तीन साल में ग्रेजुएशन हो जाता है।
पंद्रह साल।
ओ, तो कभी इस तरीके से सोचा किसी ने?
हाँ?
ना।
तो फिर जीवन कैसे चलेगा? अब बोलो।
एक और बात है कि हम कुछ कर रहे हैं इसका मतलब ही कुछ और नहीं भी कर रहे हैं तो वो उसका सेक्रीफाइस
खोना ही है वो। बरोबर है? बोल।
सर नेचर के रिसोर्सेज हमें तब तक यूज़ करने को मिलेंगे जब तक कि वो दूसरों की भलाई के लिए लगाए जा रहे हों।
इतना लंबा मत जा, नेचर के रिसोर्सेज नहीं चाहिए अपने को।
सिंपल है कुछ करना है मतलब कुछ पाना है तो उसके लिए करना पड़ेगा। सिंपल रूल है।
करना पड़ेगा नहीं। करना पड़ेगा एक बात कहाँ से आ गई? बैठ जा। खोना पड़ेगा। आप बिना खोए कुछ भी पा नहीं सकते। अब सवाल यह है कि पाने की बात करते मैं 500 घंटे लेक्चर वर्कशॉप दे चुका हूँ, सबसे सुना है। कोई खोने की बात करने वाला मुझे नहीं मिला। यानी कि बराबर जीवन को हम गौर से देख नहीं रहे हैं। आप कुछ भी पा रहे हो, उसकी बहुत बड़ी कीमत चुका रहे हो। बिज़नेस है तो आप कैसे देखते हो? बिज़नेस सक्सेसफुल कैसे होता है कि भाई ये माल मुझे बेचना है तो इतने में बिकेगा, बरोबर है? तो उससे सस्ते में बनना चाहिए, बरोबर है ना? तो वो बिज़नेस कभी घाटे में जाएगा? नहीं। अब जीवन का बिज़नेस घाटे में क्यों जा रहा है? समझ में आ ही गया होगा सबके। हाँ, कि जो आप लेके आ रहे हो वो एक पैसे का है और उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट 99 है जो आपको दिख ही नहीं रही है। और जो जीवन है आज का जिसका भी, वो उन घाटों का टोटल है। और आश्चर्य है कि पाने पे निगाह लगाते हैं कि मेरे को ये पाना है, पाले पाले पाले।
हाँ सर सर यही है बात के एजुकेशन में हम लोग इतना पैसा गंवा रहे हैं और पाते कुछ नहीं है उसके।
हाँ, और धर्म में?
धर्म में भी वही है।
और शादी में?
शादी में तो सर शादी में तो गंवाना ही गंवाना है पाया कोई किसी ने नहीं है बहुत
तो अपन ने यही सब काम किए हैं समझो, तो हमने खोने का ही धंधा किया है,
loss हो गया है सब।
loss हो गया। अभी हम यही चाहते हैं आप समझो, हम जीवन जी रहे हैं, मुझे आश्चर्य होता है, युगों से बात करते हैं, मनुष्य खुद जी रहा है लेकिन उसको मौका ही नहीं देते हैं। और भारत की धरती पर यह होता है, मुझे आश्चर्य है, क्योंकि यहाँ पर इतने ज्ञानी हुए हैं, इतने ज्ञानी हुए हैं जिसकी कोई कल्पना नहीं की जा सकती। ह्यूमन को जगाने की फैक्ट्री इस धरती पर है, लेकिन मनुष्य कहता है कि नहीं, हमें उस ओर ले चलो जहाँ सुलाने वाले बैठे हैं। दुर्भाग्य है ये।
अरे एक एक शायर, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। एक एक कवि, अरे बाप रे बाप। लेकिन जागने की तो बात ही मत करो। साहिर कह दे, रफी साहब शानदार तरीके से गा ले कि तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद इंसान बनेगा। सभी सुनते हैं गाना, वाह वाह वाह। फिर शाम को पूछो तेरा इंट्रोडक्शन, मैं हिंदू हूं। चार दिन चले अढ़ाई कोस, ज्ञानी कहते रहे, मूर्ख बोलते नहीं, कोई मूर्ख लाओ जो हमसे मैच करे, उसको सुनेंगे। इस धरती के शायर, इस धरती के कवि, इस धरती के गायक, इस धरती के म्यूजिशियन और वैसे ही वेस्टर्न के वैज्ञानिक क्या कमाल कर रहे हैं। वैज्ञानिकों की सुन रहे हैं तो काम चल रहा है, इन लोगों की सुन नहीं रहे हैं। सो जीवन में कुछ भी मुफ्त में नहीं मिल रहा है। आपका जीवन एक आपका पर्सनल बिजनेस है। जब आप कुछ लेने जा रहे हो तो एक सेकंड को रुक रहे हो कि खो क्या क्या रहे हो। कैलकुलेशन किया है कभी? आज के बाद कर लेना। 99% काम करना बंद कर दोगे अगर ये बात समझ जाओगे तो। 99% काम करना बंद कर दोगे और समझ में आ जाएगा कि यार ये हम क्या कर रहे हैं। अरे भाई ये शर्ट अच्छा है, 2000, 3000, 10,000, 25,000, पर 25 लाख में तो नहीं खरीदोगे ना, और खरीदोगे तो काहे में गिने जाओगे। सो मत करो ऐसा। जीवन की कमांड अपने हाथ में लो। आज के बाद क्या मिल रहा है ना, उस पे निगाह मत लगाओ, वो किस कीमत पे मिल रहा है वो देखो। बस क्लियर है बात? बहुत ध्यान से समझ लेना। मैं <laughs> बहुत कोशिश कर रहा हूं आपको अलग-अलग तरीके से समझाने की कि जीवन ऐसा नहीं हो सकता है जैसा हो रहा है। मामला सीधा और साफ है, जीवन बिजनेस है। आज के बाद कोई भी चीज, कोई भी चीज, आप जाओ कहीं पे भी जाओ, कुछ भी करो, लेकिन देखो तो सही खो क्या रहे हो। और फिर थोड़ी सी बुद्धि लगाओ यार कि कितने साल के लिए आए हो। सब कुछ ठीक चला तो 80 साल, बरोबर है, उसमें से भी 30 साल सो गए, दस साल बाप की, पत्नी की, घर पे बच्चों की सबकी सुनोगे, चालीस गए, पंद्रह साल पढ़ोगे, अब बचे बीस में क्या क्या कर रहे हो? कभी सोचा? ये तो जीवन का नियम हो गया। अब सबसे कीमती क्या है? समय। अब समय घंटे हिलाने में बर्बाद करोगे क्या? <laughs> ये बताओ आप। एक का एक मंत्र सुबह भी पढ़ोगे, दोपहर को भी पढ़ोगे, शाम को भी पढ़ोगे, इसमें बर्बाद करोगे? कितना मूल्यवान जीवन है यार, समझते क्यों नहीं हो? और तुमने भगवान की कल्पना क्या कर रखी है कि वो चाहता है कि तुम चापलूसी करो तभी तुम्हारा ख्याल रखूँगा? आप कहना क्या चाह रहे हो? मैं सारे धार्मिक लोगों से और ये धर्म का आविष्कार करने वालों से पूछ रहा हूँ कि भगवान को भी आपने अपने जैसा बना रखा है कि मेरी चापलूसी करोगे तब तुम्हारी सुनूँगा। ये हम हैं, वो भगवान है। इतना फ़र्क तो करो उसका। और दूसरी कीमती चीज़ क्या है बताओ? बड़ा आसान है यार। हाँ? एनर्जी, करेक्ट। दो ही चीज़ है, एनर्जी। अब आप सुबह से शाम तक बेवकूफ़ी के काम में लगा दोगे तो एन वक्त पे एनर्जी कहाँ है? हर एक के जीवन में मौके आते, काम आते, अपॉर्चुनिटी आती, लेकिन उस समय हाथ नहीं होगा। क्यों, क्या किया? खड्डे खोदे, क्या क्या किया, थक गए। अब समय नहीं और एनर्जी नहीं है। और समय कहाँ कहाँ वेस्ट करते हैं। और फिर आजकल एक मिस्टर गूगल आ गए हैं, हर एक के दो तीन घंटे खा जाते हैं। इंफॉर्मेशन गलत, सब हवा में। और हवा में क्या आप कुछ भी चढ़ा दो लो, और जितनी उटपटांग और जितनी झूठी बात उतनी जल्दी पॉपुलर हो जाती है। ह्यूमन आईक्यू भी कमाल का है।
Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं गीता हूँ है अमेजॉन की नंबर वन बेस्ट सेलर। साथ ही भारत के प्रमुख बुक स्टोर्स में भी मैं गीता हूँ है एक बेस्ट सेलर। मैं गीता हूँ भगवत गीता की साइकोलॉजी पर संपूर्ण 700 श्लोकों की एक अभूतपूर्व व्याख्या।
सो समय और ऊर्जा का खेल है। तो पूरा समय, पूरी ऊर्जा अपनी तीन प्रतिभा, तीन शौक में लगा दो।
इससे फुर्सत मिल रही है ना, तो हंड्रेड परसेंट आप रॉन्ग डायरेक्शन में हो। फिर प्रकृति को मत कहना कि यार ये मेरा जीवन ऐसा कैसे हो गया, क्योंकि फिर फंसोगे। फिर लोग बाग बताने वाले आ जाएंगे तेरे कर्म, छत्तीस जन्मों के कर्म दिखा देंगे। उसको सांस कब ली ये नहीं मालूम, आपके छत्तीस जन्म के कर्म पकड़ा देगा वो। यही हो रहा है। सो तीन शौक है मेरे पास और मैं वही काम कर रहा हूं जिसमें टैलेंट है, यानी कि मजा आ रहा है। तो मेरा ट्वेंटी फोर सेवन मजे में गुजर रहा है, मुझे फुर्सत कहां है बताओ? फुर्सत कैसे मिल गई और फिर कितनी फुर्सत मिल गई? बात तो दुख की है और मेरा कष्ट आप समझ नहीं सकते क्योंकि देखना पड़ता है, और थोड़ा ज्यादा कोमल हूं हृदय से तो भी देखना पड़ता है कि यार चालीस साल जिए, पचास साल जिए, साठ साल जिए, लिस्ट बनाओ क्या क्या किया और क्या क्या सीखा, क्या क्या जाना, और आज जीवन में फिट कर लो कितना काम आ रहा है, क्या काम आया। काम आता तो जीवन ऐसा होता। अब वो कर रहे हो जो जीवन में काम नहीं आ रहा है, वो सीख रहे हैं जो जीवन में काम नहीं आ रहा है। जीवन जा रहा है और तेजी से जा रहा है, हाथ में कुछ नहीं आ रहा है। क्यों सीख लेते हो, क्यों जान लेते हो, क्यों दौड़ पड़ते हो? कीमती जीवन है। एडिसन कहीं दौड़ा, कुछ जाना, उसे विज्ञान के अलावा कुछ पता है? हाँ नहीं। वॉल्ट डिज्नी को ड्राइंग के अलावा कुछ पता है? एडिसन को किसी ने एक बार बाइबल पढ़वाई, एडिसन बोले नहीं नहीं नहीं। तो एडिसन ने पढ़ के कमेंट करा कि दुनिया की सारी बाइबल है सबसे बड़ी बकवास है। एक सेकंड में समझ गया। कितनी देर लग रही है एडिसन जैसे टैलेंट को बाइबल क्या है समझने में कितनी देर लगेगी? तो आप क्या कर रहे हो? क्योंकि डेविएटेड हो तो बाइबल भी अच्छी लगती है। अरे फुर्सत कहां से ले आए? बात समझ में आ रही है? तो जीवन आज से सेट कर लो। कष्ट अब भी के अब भी छू हो जाएंगे। कष्ट ही कहां है? कष्ट इसलिए है कि फुर्सत है आपको, और फुर्सत है तो सौ बेकार के आदमी मिल जाते हैं, सौ बेकार की बातें पढ़ लेते हो। लेकिन इतना बिजी हूं मैं, मजे में हूं, अपने शौक पूरे हो रहे हैं और अपने टैलेंट की फील्ड में काम कर रहा हूं। अब मेरे जीवन में मुझे किसी की आवश्यकता ही नहीं है यार।
तुम मेरे टैलेंट में साथ आ सकते हो, मेरे ग्रुप में आ गए। तुम शौक में साथ आते हो मेरे ग्रुप में आ गए। और तुम जैन मुनि हो, नमस्कार हो गया, क्योंकि हम शौकीन आदमी है भाई, <laughs> हम खाते पीते मस्त लोग हैं, तू तेरा काम कर। तो दुनिया में मुनियों की आपको जरूरत क्या है? तरह तरह के मुनि घूम रहे हैं। आपके शौक से मैच खाए वो आपका दोस्त, आपके टैलेंट से मैच खाए वो आपका बिजनेस पार्टनर, लाइफ सेट। नहीं आधों का लेना, ना माधों का देना, ना ईस्ट में देखना, ना वेस्ट में देखना, ना कुछ जानना। जानना क्यों चाहते हो? तो आज के बाद सब जने गौर करो कि भाई गूगल दबाया, फिर फॉलो करते हैं ना, वो क्या ट्विटर विटर, अमिताभ ने रात को क्या खाया, अमिताभ ने बिरयानी खाई, तेरे पेट में घुसी, तेरा जीवन कुछ आगे बढ़ा, समय गया, ऊर्जा गई और अमिताभ की पॉपुलरिटी बढ़ी। <laughs> देखो आप काम किसी और का कर रहे हो। फिर पांडुरंग के पास जाते हो, पांडुरंग का आश्रम बढ़ता है। गंगाराम के पास जाते हो, गंगाराम का आश्रम बढ़ता है। आपको क्या मिला? कभी गौर किया आपको क्या मिला? क्यों फुर्सत कहां से ले आते हो? क्योंकि अपने काम में नहीं लगे हो। भगवान ने तुमको ऐसा बढ़िया बनाया है कि तुम्हारे आगे सिर्फ हाईवे है, तीन शौक, तीन टैलेंट, इतनी मेरी दुनिया। बाकी अमेरिका में क्या चल रहा है दुनिया में नहीं आता, मुझे क्या लेना देना यार। नंबर वन कौन है, बिल गेट्स की अंबानी, मुझे क्या लेना देना, मैं नहीं हूं। मामला समाप्त करो ना यार, मुझे क्या लेना देना है। ऐसे ही नहीं बनेगा काम। ये सब सिखाने, समझाने, याद करने और नॉलेज देने में लगे, लेकिन नॉलेज और ज्ञान का फर्क तो समझो। ये ज्ञान है और ये नॉलेज है। जीवन भर का इकट्ठा किया हुआ नॉलेज हर आदमी ईमानदारी से यहां आके बोले कि मैंने बचपन से आज तक इतना सीखा है, इतना सीखा है। मैं पूछूंगा एक बार भी काम आया है? बताओ, काम आया है? आया है? नहीं। तो क्यों सीखा? समझ में नहीं आ रहा है कि अस्सी साल का जीवन है, कीमती जीवन है, भीतर ज्ञान है और नॉलेज ले रहे हैं। ज्ञान और जानकारी का फर्क तो समझो। जानकारी इकट्ठी कर रहे हैं, फिर दुनिया वाले समझा जाते हैं वापस, इसको कुछ भी पूछ लो मालूम है, वो तो सब मालूम है इसको, लेकिन बेचारा बहुत तकलीफ में वो दिख रहा है। तुमको एंटरटेनमेंट बना के रखते हैं।
गूगल को सब मालूम है, वो गूगल कहाँ से कहाँ पहुंच गया, तुमको क्या मिला? <laughs> गूगल को सब मालूम है तो तुमको क्या मिला, तुमको क्या आवश्यकता है? मैं छोड़ो, आपको एक टॉल्स्टॉय की कहानी सुनाता हूं। अभी ये जो बड़े लोग होते हैं ये वैसे ही होते हैं जैसे हैं, सब एक जैसे होते हैं। किसी का भी जीवन उठा लो, इधर उधर डेविएशन मिलेगा ही नहीं। डेविएशन कब आता है? जब आप गलत रास्ते पे हो, वरना आप तो हाईवे पे हो। हर आदमी का अपना एक हाईवे बना हुआ है, उस पर दौड़ जाओ। और फिर बाहर मूर्ख है, वो असेस करते रहेंगे, चिल्लाते रहेंगे, बताते रहेंगे, आप सुनो ही मत। वो बताएंगे कि आप कष्ट में हो कि आप बताओगे आप कष्ट में हो, कौन बताएगा? सो, एक बार टॉल्स्टॉय बैठे थे तो उनका खास मित्र दौड़ा दौड़ा आया और बोले सुनो टॉल्स्टॉय जी सुनो। बोले क्या सुनूं? अरे बोले बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। टॉल्स्टॉय बोले सुनो ना मत, चुप, पहले ये बता मेरे को इमीडिएट काम आ रही है? बोले नहीं नहीं नहीं। मेरे जीवन में आगे काम आने वाली है? बोले नहीं नहीं। अच्छा मैं नहीं जानूंगा तो मेरा को लूट जाएगा? बोले नहीं, सुना है बगैर चले जाए यहां से। मेरी कंडीशन में फिट ही नहीं हो रही है, मैं क्यों सुनूं यार? ढूंढ बाहर, हजार पागल मिल जाएंगे। वो गांव की बुढ़िया हैं, दिन भर घूमती रहती, कहीं से खबर मिले। अब कितनी फुर्सत यार, कितनी फुर्सत। और जैसे खबर मिलती है बीस तीस बुढ़िया इकट्ठी हो जाती है। यही होता है ना। और ऐसे ही सबके जीवन है। गांव से शहर आ गए, पढ़ लिख लिए, लेकिन बदल थोड़ी गए, है ना। वो बुढ़ियाएं देख रही किसकी लड़की ने क्या करा, और अपन देख रहे हैं शाहरुख खान सलमान खान ने क्या किया, फर्क कहाँ है? <laughs> ये तो वही बिगड़ी हुई बुढ़िया है, पंचायती। सो मत करो। आज के बाद भी अलर्ट हो जाओगे, मुझे जीवन भर वैसे भी याद रखोगे और अच्छे से याद रखोगे फिर और अच्छे से, है ना, कि नहीं हर चीज की एक कीमत है, खबर सुनने की भी एक कीमत है। क्यों सुने टॉल्स्टॉय, बताओ मुझे क्यों सुनूं मैं? आपका जीवन है, जिस रोज आपका काम अटक रहा है और आपको लगे कि जानना जरूरी है, उस दिन आपको बुद्धि को इंस्ट्रक्शन देनी है कि भाई ये तू सीख, ये तू समझ, क्योंकि अब मेरी गाड़ी अटक गई हाईवे पे और मुझे डेविएशन चाहिए नहीं, तो गाड़ी हाईवे पे आगे बढ़ाओ। गाड़ी पंचर होए तो स्टेपनी चेंज करो और आगे चलो। अब आपकी गाड़ी पंचर नहीं और दिन भर स्टेपनी चेंज कर रहे हो, फिर बोल रहे हो यार गाड़ी दिल्ली पहुंच नहीं रही है, पर स्टेपनी चेंज करना बंद करो, अगर चलाओगे तो पहुंचेगी ना।
तो गाड़ी अटके तो बात करो। बेचारे बुद्ध कितना बोले। और सबसे ज्यादा मैं बुद्ध के पेशेंस की, करुणा की मैं तारीफ करता हूं कि दिन में दस बीस आदमी सवाल पूछे, आत्मा है, परमात्मा है। बुद्ध बोले यार तेरा कुछ काम अटक रहा है तो बता, अभी कभी ला देता हूं। बोले नहीं काम तो नहीं अटक रहा है, तो फिर क्यों पूछ रहा है, तेरा कुछ काम नहीं अटक रहा है फिर भी। अब कितना समझा है बुद्ध कि भाई तेरा काम अटक रहा है तो बोल, अब काम अटक नहीं रहा और तू सवाल पूछ रहा है। फिर बोले भगवान है क्या? अरे मेरे सामने तू बैठा है वो भगवान है, तुझे बचा लो वो काफी है। क्या भगवान है ना, कहाँ भगवान है ना, क्या करना तुम्हारे को। ये बात समझ में आ गई? हाँ, जीवन एकदम तेजी से बदल जाएगा क्योंकि बहुत टाइम वेस्ट हो चुका और हर चीज़ सीखने की एक कॉस्ट है, जानने की एक कॉस्ट है।
Yes.
कंप्यूटर में आँख गड़ा तो आँख की कॉस्ट है, ब्रेन के सेल नष्ट हो रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा, तबीयतें बिगड़ रही है, लेकिन फिर भी घुसे पड़े हैं। मैं भी न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ, पूछो अमी से, चार पांच न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ फोर्टी फाइव सेकंड में, क्योंकि इतनी इंपॉर्टेंट खबरें होती है कि इससे ऊपर का टाइम <laughs> लाऊं कहाँ से मैं। लेकिन ना पढ़ो तो फिर ये बोले कोई पढ़ते ही नहीं है, अपन ऐसे ही मंगवाते हैं। अब न्यूज़पेपर वाले की भी दुकान चलनी चाहिए, चल रही है, चलने दो भाई, चलो।
Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं गीता हूं है अमेज़न की नंबर वन बेस्ट सेलर। साथ ही भारत के प्रमुख बुक स्टोर्स में भी मैं गीता हूं है एक बेस्ट सेलर। मैं गीता हूं भगवत गीता की Psychology पर संपूर्ण 700 श्लोकों की एक अभूतपूर्व व्याख्या।
सर हेलो, आप जो बोलते हैं तीन शौक और तीन वो, वो को, कौन से कौन से तीन शौक?
हाँ
तीन
मैं आपको इधर बुला के पूछूं कि उधर ही पूछूं? जिसमें मजा आ रहा हो, समय गायब हो रहा हो और इतनी एनर्जी आ रही हो कि अब जो मेरा टैलेंट है उसमें जान लगा के काम करूं, वो शौक। और काम करके थकूं और दस बीस बेवकूफ़ों से मिलूं तो उनके मुंह लगने के बजाय अपना शौक पूरा करूं और उनसे वहां पर जान छुड़ाऊं,
करेक्ट।
है ना, बस वो शौक। अब वो चाहे खेलने का हो, कूदने का हो, पेंटिंग का हो, दोस्तों के साथ बैठने का हो अगर ढंग के हो तो, ड्राइव पे जाने का हो, मूवी देखने का हो, म्यूजिक सुनने का हो, क्या फर्क पड़ता है। खाने का हो, पीने का हो, जो हो, आपको लगना चाहिए कि मेरा जीवन बढ़िया और सेट है। शौक पूरे होते ही कैसा मजा आता है, हैं? कुछ कमी नहीं लगती। कमी लगे क्यों जीवन में? बस कमी लगेगी ना तो बाहर डाकू मिलेंगे।
और जब आप बोलोगे कि यार मेरा सब सेट है, तेरे पास अंगूठी माना जोरदार है, लेकिन मेरा सेट है, तो फिर आपको अंगूठी की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये सारी अंगूठियां क्यों बिक रही है? क्योंकि अपसेट है सब जने। आप सेट हो जाओ। क्या जीवन है यार, मुझे क्या करना, सुबह उठूं, पॉसिबिलिटी देखी आज ये ये चीज कर सकता हूं जिससे मस्ती आ जाए, लो हो गए छः आठ घंटे बुक। फिर किसी का फोन आया, नो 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 नो, हाँ ये प्रोग्राम है इसमें फिट होता था जा, वरना बाय। फिर जो काम है, काम तो अकेले करना है, no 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 no, कहाँ फुर्सत है बताओ आप। लेकिन यहाँ तो अच्छे से अच्छा प्रोग्राम रखो तो भी मेरे को उसके यहाँ शादी में जाना है, इच्छा तो नहीं है, मरेंगे लेकिन जाना पड़ेगा। अब उससे शौक पूरा करना, मैं कितनी बार कहता हूँ तू नहीं जाएगा शादी नहीं होगी, नहीं वो तो कर लेगा, वो तो कर ही लेगा यार। लड़का लड़की जब राजी होते हैं ना तो इतने उत्साह में होते हैं कि माँ बाप भाई बहन नहीं आए ना तो भी ढाई मिनट, फिर बोलते हैं चल भाई शुरू हो जा, अपन ने क्या करना। तो कोई भी नहीं जाएगा, शादी तो होने ही वाली है, आप मर के मत जाओ, शौक पूरे करो। ये कोई शौक नहीं है, बिन मर्जी के जाना ये संसार आपने बनाया है, बेकार के लेन देन करके। अपने वहां दो हज़ार को बुलाया, फिर दो हज़ार क्या जा रहे हैं, बाईस सौ दिन जीवन के खत्म। हिसाब तो लगा ही नहीं रहे हो क्या रहा है, हिसाब ही नहीं लगा रहे हैं। अरे भाई घर में शादी है तो मियाँ बीबी चाहिएंगे, उसके माँ बाप को भी बुला लेते हैं, चलो छोड़ो अपने माँ बाप और दो चार भाई अठारह उन्नीस जने हो गए, बहुत हो गए, करो शादी और भेज दो दोनों को जहाँ जाना वहाँ जाए। क्या वहीं कहीं झगड़ा हो जाए तो एक एक करके वापस आए, और जब दोनों इकट्ठे आए तब पक्का मानेंगे शादी हो गई। बस क्या लंबा चौड़ा झमेला जुलूस, हाँ हूँ, फिर आप दो हज़ार को बुलाओगे, फिर दो हज़ार क्या जाओगे, हर काम ऐसा ही करते हो। फिर पूरे जीवन जब पूछे तो टाइम ही नहीं है यार, और अब बढ़िया खाना बना है, अरे मैं खिचड़ी खा लूंगा, टाइम ही नहीं है। अब जिसके पास टाइम नहीं हो खिचड़ी खाएगा ना फिर। अरे छप्पन भोग खाने के लिए जरा फुर्सत निकालनी पड़ती है, माहौल जमाना पड़ता है। तो जिसके पास देखो टाइम ही नहीं है, टाइम ही नहीं है, टाइम ही नहीं, और कर क्या रहा है, कुछ नहीं। अभी मैं बताऊंगा ना तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। तू बहुत ज़्यादा तू बोला है ना तो फिर मेरे को बताने में जरा ऐसा लग रहा है कि बताऊं कि नहीं बताऊं। <laughs> मैंने जीवन ऐसा गुजारा है ना कि सीधे भी बहुत कम देखा है। लेफ्ट राइट का तो सवाल ही नहीं उठता। मतलब आप कल्पना नहीं कर सकते कि मेरे जीवन में लेफ्ट राइट है ही नहीं, क्योंकि मैं अपनी धुन में इतना बिजी हूं कि ऐसा लगता है कि यार 24 घंटे भी कम पड़ रहे हैं कि यार सोऊं कैसे। मुझे ऐसा लगता है भगवान ने नींद क्यों बनाई यार, बहुत परेशानी है यार, करना क्या, पड़े हैं यूं। अरे यार कितना करना अभी तो समझता नहीं है क्या। तो सुबह मेरी नींद खुली नहीं ना कि मैं जीवन भर से उठ ही जाता हूँ, फिर दो घंटे सोया, ढाई घंटे सोया, बाद में देखूंगा, एक बार तो उठ जाऊंगा, कुछ ना कुछ करूंगा, फिर जाके चाय वाय पी के नींद आएगी। फिर दूसरी बार खुली, फिर ऐसा लगता है कुछ तो करो यार, सोते सोते जिंदगी निकल जाएगी ऐसे तो। अच्छा, और फिर आजकल क्या नींद ही नींद में उठ जाते हैं, तो अलर्ट भी रहना पड़ता है यार, ऐसा नहीं सो रहे और उठ गए, है ना। तो नहीं भाई नहीं, अपने को अलर्ट रहो। लेकिन काम टू द पॉइंट, तो मेरे को बचपन से कुछ नहीं मालूम। मैं स्कूल में जाऊं, छठी क्लास, सातवीं क्लास, आठवीं क्लास, तो मेरे को मालूम नहीं होता था कि मेरा कोर्स क्या है और किताबें क्या है। मैं एक महीने पहले है ना एक टीचर के पास या किसी दोस्त के पास पहुंच जाता था, एग्जाम से ठीक एक महीने पहले, और हर एग्जाम में दो दिन की गैप होती थी। तो मैं उसको पूछता था, यार तू मेरे को एक काम कर, वो किताबें दे, क्योंकि क्लास में तो कभी गया नहीं, तो जिसके बाहर से कोई पूछने वाला नहीं है, यानी कि मुझे मालूम पड़े कि इतनी चीज़ें मुझे सीखनी पड़नी है। तो मेरा फर्स्ट स्टेप होता था, तब तक मुझे कभी कुछ नहीं मालूम। और वो सिखाएगा ना मैं समझूंगा ना लंबा फांसा लगता है, अपनी हाथ अपने साथ, जैसा समझेंगे वैसा ठीक है, और कम समझेंगे तो अच्छे समझा देंगे, उसको लगा कि ये ठीक है मैं गलत हूँ, लेकिन समझा देंगे उसको किसी तरह से। तो तब मैं किताबें लाता था, और फिर रात को ही पढ़ने का, रात भर जग के पढ़ लेने का, जो भी मर्जी आए गैप में, और हमेशा फर्स्ट क्लास में पास हो जाता था। तो अगले साल पाँच दिन और कम कर लेता था। ऐसा करते करते धीरे धीरे मैं बारह चौदह रोज पे आ गया था। चौदह रोज पहले किताब लाओ भाई, अच्छे से पास हो ही नहीं यार, मतलब इतना ही पढ़ने का ये समझ में आ जाता था कि काम चल रहा है मेरा, तो मैं स्कूल क्यों जाऊं। स्कूल का मतलब क्या होता है कि आपको खेलने को मिल रहा है, दोस्त मिल रहे हैं, व्यवहार करने को मिल रहा है, बातचीत सीखने को मिल रही है, ये सब स्कूल के एडवांटेज है। बदमाशियां करने को मिल रही है, स्कूल बंक कर रहे हैं, किसी को परेशान कर रहे हैं, है ना, ये सब तो एडवांटेज है स्कूल के। बट क्लासरूम में अंदर घुस के कोई एडवांटेज नहीं है। स्कूल के सारे एडवांटेज क्लासरूम के बाहर है। तो बाहर तो मैं सक्रिय रहता था स्कूल के बाहर, और धीरे धीरे भीड़ बढ़ती जाती थी, पहले दो, फिर चार, फिर क्लास के बाहर लोग बढ़ते जाते थे यार मजा तो यही है, तो हम तो खुद ही कह रहे मजा यही है। अच्छा, बाहर खड़े रहने से क्या होता है कि बाहर की सारी दुकानें वाले अपने को पहचानते हैं और उनको लगता है कि ये रेगुलर ग्राहक है।
तो उधारी भी अच्छी मिल जाती थी। तो अंदर जाए कौन? और अंदर जाने वालों पे वो स्टॉल वाले भरोसा नहीं करते थे और अपने को उधारी मिल जाती थी। फिर बाहर खड़े खड़े उपद्रव करो, इसको छेड़ो, उसको छोड़ो, बहुत गुस्सा आ जाए कभी कोई टीचर एक आध सवाल पूछ ले तो फिर उसको परेशान कर दो, क्या फर्क पड़ रहा है अपने को? वो अपने को देखेगा कब? जब हम प्रीमाइसिस में घुसेंगे तब। प्रीमाइसिस के बाहर तो अब स्टूडेंट का एरिया चालू हो जाता है, वहाँ टीचर अलाउड नहीं है, है ना, और अपने एरिया में हर कोई शेयर होता है। तो मैं कभी उनकी प्रीमाइसिस में घुसने का ही नहीं कि जहाँ वो बोले बेंच पे खड़ा हो जा, अपन सड़क पे खड़े हैं, अब क्या है। और उसको मालूम है सड़क पे कुछ भी बोल देगा इज्जत चली जाएगी। सो मुझे कभी नहीं मालूम रहता था, लेफ्ट राइट कुछ नहीं मालूम कहाँ क्या चल रहा है दुनिया में। आप मानोगे नहीं, मैंने कुछ पढ़ा नहीं। जब मैंने गीता पढ़ी पहली बार जीवन में, तब मेरे को गीता में इंटरेस्ट आया। 21 रोज एक कमरे में बंद होकर गीता लिखी, जो मजा आया उसमें वो किसी चीज़ में नहीं आया। 21 रोज मेरे ऑफिस से कमरे में बंद हो गया, बाहर ही नहीं निकला। खाना आ जाता था, कमरा खुलता था, बाहर। जब पूरी गीता लिख ली तब जाके संतोष हुआ और वो जो मजा आया। फिर मैंने और शास्त्र पढ़े तब से। तो शास्त्र दो कैटेगरी में पढ़ने को मिले, एक वो जिनको पढ़ते उन लोगों को ठीक करना है, वो खूब मिले, जिनकी अपन फिल्म उतारते रहते हैं आजकल, और दूसरे काम के मिले पांच सात, ठीक है ये काम खत्म हो गया। फिर बिजनेस की जरूरत पड़ी तो पहली बार मैंने, अच्छा मेरा क्या है, मैं किससे पूछ नहीं सकता और मैं किससे सीख नहीं सकता और किससे समझ नहीं सकता, जो करना है भैया मैं खुद करूंगा। तो इनकम टैक्स भरने की बारी आई तो इनकम टैक्स की किताब खरीद ली, पढ़ ली, क्योंकि वकील वकील मेरे को जमता नहीं है, वो क्या बोले उसका आईक्यू क्या, अपना आईक्यू सुपर जरा, अपन जो पॉइंट निकाल के लाए ना तो फिर इनकम टैक्स वाले जवाब देते थे थक जाए। अरे वकील वकील क्या सब बेकार, फिर बीच का रास्ता निकाल दो ना, ये कर लो, अरे किसको रास्ता निकालना है भाई। तब जाके मैंने वो पढ़ी। और मैं 30 साल का था ना तब तक मुझे यूरोप और अमेरिका का फर्क ही नहीं मालूम था, बल्कि 35-40 साल तक का था तब तक मेरे को लगता था एक वेस्टर्न, एक अपना और एक टाउन और चाइना और एक स्पेशल अफ्रीकन, बस इतनी दुनिया। अच्छा मैंने कहीं जाना नहीं, इससे ज़्यादा नॉलेज लेना नहीं, तो यहाँ वहाँ सब जने बोले तो मैं समझता था होगा, अपने अंदाजे से अपना नक्शा बना लिया था, क्योंकि बाहर का नक्शा देखने की तो फुर्सत ही नहीं थी। कितनी कॉन्सेंट्रेटेड लाइफ। और आप मानोगे नहीं, मतलब कि स्टीव जॉब्स की जब डेथ हुई होगी उसके पहले मैंने स्टीव जॉब्स का नाम भी नहीं सुना था, लेकिन फ्रंट पेज पे अन्ना हजारे का आया और मैं देखता रह गया कि अन्ना हजारे किसी स्टीव जॉब्स को अमेरिका के बोल रहा है क्या काम करके गया। तो फिर मैंने पढ़ा और इसने एप्पल फोन बनाया, ओ ये, फिर उसकी लाइफ पढ़ी।
फिर मेरे को लगा कि यार इनकी लाइफ इतनी धार्मिक है तो फिर बाकी सब लाइफें पढ़ी, तब जाकर एडिसन, डिज्नी, जितनी लाइफ है फिर बहुत लाइफ पढ़ी, सभी लोगों की लाइफ पढ़ी फिर। लेकिन जब काम अटके तब तब तक एकदम अपना ब्लॉक है। अभी यूरोप अमेरिका एक एक ही अलग है, इससे मेरे जीवन का काम कहाँ अटक रहा है? ज़्यादा ज़्यादा सामने वाले को एंटरटेनमेंट मिल जाता है, इसको इतना भी नहीं मालूम। हाँ नहीं मालूम, जा। अरे मेरी प्रॉब्लम है, मेरे को नहीं मालूम, ले तुझे मालूम है, हाँ उससे मिला क्या? कुछ मिला क्या? तो मेरे को नहीं मालूम है तो मेरा कुछ खोया क्या? तो बेकार की बात करता है यार, नहीं मालूम है, नहीं मालूम है, जा। हाँ तो ये मेरी फील्ड है, और जब आवश्यकता पड़े बिजनेस करेंगे तो बिजनेस की फील्ड का पूरा मालूम, लेकिन उस दिन जब आप कर रहे हो और आपकी आवश्यकता है तब क्या है? ज्ञान इसी का नाम है कि जहां लगा लो वहां से पालेगा अपने समय पे। आप पाना चाह रहे हो, काम है कि नहीं ये लाओ, इनकम हो ना हो, इनकम टैक्स के लॉ मालूम होना चाहिए। अब क्या करेगा लॉ जान के? यही हालत है। सो, मैं एक ऐसा व्यक्ति हूं, 24/7 जी रहा हूं, वही कह रहा हूं क्योंकि वही सत्य है। मैं एक पल को कभी असत्य में जिया ही नहीं, लेकिन असत्य की परिभाषा है आपकी गलत है, वो भी हम डिस्कस करेंगे कि सत्य क्या है असत्य क्या है। लेकिन सत्य में जी लो। मुझे काम नहीं आ रहा है, मैं कैसे एक सेकंड उसमें दे दूं? और मुझे काम आ रहा है या इंटरेस्ट जाग रहा है या मजा आ रहा है तो ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई? ओके। सो मुफ्त में नहीं मिल रहा है, ये बात क्लियर हो गई। अपने लिए जियोगे, अपने लिए करोगे तो महान हो जाओगे, ये बात समझ लो आप, बरोबर? कितने हैं जो आज के बाद तय करेंगे कुछ भी लेने जाने से पहले की कॉस्ट क्या है? जीवन अभी से चेंज हो जाएगा, क्योंकि फिर आपके पास समय बचेगा, तब बेटर ऑप्शंस दिखेंगे कि नहीं यार इतना कम समय, इतनी कम ऊर्जा और इतना मिल रहा है, यस, और इमीडिएट काम आ रहा है। इमीडिएट काम नहीं आ रहा तो हमारा मन, हमारी बुद्धि, हमारा घर कोई स्टोर रूम है क्या? पूरा भर दिया है, काम कुछ नहीं आ रहा है। घर में दो सामानों पर काम में आने वाले हो तो काम के, वरना फायदा क्या है?
Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं गीता हूं है अमेजॉन की नंबर वन बेस्ट सेलर। साथ ही भारत के प्रमुख बुक स्टोर्स में भी मैं गीता हूं है एक बेस्ट सेलर। मैं गीता हूं भगवत गीता की Psychology पर संपूर्ण 700 श्लोकों की एक अभूतपूर्व व्याख्या।